लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले लंदन में रहने वाले काजी रहमान भी ऐसे ही शक्स हैं उन्होंने काम्याबी की नई इबारत लिखी है उनकी काम्याबी हर किसी को प्रेणना देने वाली है वे एक समय प्लेन का टॉयलेट साफ करते थे अब वही काजी अपनी एलाइन्स लाँच करने जा रहे हैं फिर ना स सेर्वेज लौँच करेंगे काजी 跟 cavffary की काजी रहमान की काम्याबी की कहानी पर यकीन करना मुश्किल हैँ मगर यह पूरी तरह सच हैाने के मताबिक Kaji Rihman खुद को हलाल रिचर डरेंसन बुलाते हैं Kaji Rihman ने अपनी एलायंस का नाम फिर ना सेरवेज रखा है मजे की बात यह है कि Kaji की एलायंस में शरीयत कानून का पालन होगा अपनी पहली उडान के साथ फिर ना सेर्वेज बिटेन की पहली शरीयत कानून पर चलने वाली एलाइंस है एलाइंस में होगा शरीयत कानून का पालन शरीयत कानून का पालन करने का मतलब यह है कि इस एलाइंस में यात्रियों को इसलाम के कानून के हिसाब से सुविधाय मिलेंगी मतलब यह है कि आप इस एलाइंस में शराब का सेवा नहीं कर सकते हैं साथ ही इस से एलाइंस में यात्रियों की सुविधा के लिए हिजाब पहनी एयर होस्टेस नजर आएंगी टॉयलेट क्लीनर के रूप में शुरू किया काम 32 साल के काजी रह्मान एक बचे के पिता हैं वे अपने परिवार के साथ 11 साल की आयन में 1997 में ब्रिटेन आये थे स्कूलिंग करने के बाद लंदन सिटी एरपोर्ट पर बत और टॉयलेट क्लीनर काम करना शुरू किया था काजी के जीवन पर बन चुकी है डॉक्यूमेंट्री मीडिया के मताबिक बांगलादेशी मूल के काजी रह्मान की जिंदगी पर चानल 4 ने एक डॉक्यूमेंट्री जारी की है काजी के भविशे की यूजना ब्रिटेन से यूएई, पाकिस्तान, बांगलादेश के लिए फ्लाइट शुरू करने की है शुरू से देखते थे बड़ा सपना काजी ने अपनी डॉक्यूमेंट्री में कहा कि वेह शुरू से उंची सोच रखने वाले व्यक्ति थे इसी कारण उन्हें अपने सपने को पूरा करने में काम्यावी मिली है टॉयलेट क्लीनिंग के जॉब के दोरान भी वह सूट पहन कर काम करने जाते थे दो साल से लगे हैं तैयारी में काजी रहमान को सफलता उनकी परपयूम के बिजनेस सुना मस्क से लगी वैसे पिछले दो सालों से उन्होंने अपना सारा ध्यान एलाइंस खोलने में लगा रखा है फिर नास एरोईज अपने उन्नी सीटर विमान को किराय पर देने में लगी है काजी का कहना है कि जल्द ही फिर नास की पहली उडान की तैयारी हो रही है बड़ा सपना देखकर उसे पूरा करने पर काजी को फखर भी है